चंडीगढ़ के एक होटल में कार्यरत युवक पिछले बारह दिन से लापता चल रहा था और अब युवक की मौत की खबर सामने आई है। इस पूरी घटना में दुखद खबर ये है कि उत्तराखंड के उत्तरकाशी का रहने वाला पच्चीस साल का वीरेंद्र सिंह रावत का शव रेलवे ट्रैक पर कटा मिला। जानकारी के मुताबिक चंडीगढ़ के होटल में नौकरी करने वाला मृतक वीरेंद्र चंडीगढ़ में अपनी पत्नी, बेटे और भाई के साथ रहता था। इसी के साथ ही आपको बता दें, विगत पाँच जुलाई को वीरेंद्र अपने एक दोस्त के साथ रात करीब साढ़े ग्यारह बजे घर से निकला था, मगर उसके बाद वो घर नहीं लौटा और उसी दिन से वीरेंद्र लापता था। और तब से मनी माजरा पुलिस ने कई बार वीरेंद्र के दोस्त को बुलाकर बयान लिए और खोजबीन भी की थी, लेकिन वीरेंद्र के बारे में कुछ पता नहीं चल रहा था। हालांकि जिस शव की फोटो रेलवे पुलिस ने पुलिस को दिखाई थी, उस फोटो को मनी माजरा पुलिस ने वीरेंद्र के भाई को पहले दिखाया था, लेकिन वीरेंद्र का भाई तब उसे पहचान नहीं पाया था। वहीं अब परिजनों का आरोप है कि पुलिस वीरेंद्र के लास्ट सीन एविडेंस पर काम कर उसे दोस्त पर कड़ी कार्रवाई व पूछताछ नहीं कर रही है, जिससे वीरेंद्र के बारे में पता चल सके कि आखिर उस दिन हुआ क्या था। फिलहाल ये हादसा है या मर्डर, इसका खुलासा होना अभी बाकी है। वहीं गढ़वाल सभा के अध्यक्ष ने बताया कि गढ़वाल सभा की पुलिस के अधिकारियों ने इस संबंध में वार्ता हुई है और मामले की जांच चल रही है।